नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पे स्वागत करता हूं। और आप सभी को ज़रूर अच्छा लगा होगा जो मैंने लेवल्स आज के लिए दिए थे। हर एक लेवल पे मार्केट ने एक अच्छा रिस्पेक्ट किया, अच्छा ट्रेड हुआ। और चलिए हम लोग देखते हैं कल के लिए मैं कुछ स्टॉक लेके आया हूं और उन स्टॉक पे क्या मोमेंटम हो सकता है और हमने आज क्या क्या ट्रेड लिया वो भी थोड़ा आपको डिस्कस करके ज़रूर बताऊंगा। तो वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। स्किप करने से बहुत सारा इन्फॉर्मेशन छूट जाएगा। हमने क्या ट्रेड दिया और कैसे प्रॉफिट हुआ, कहाँ पे कहाँ पे ट्रेड दिया था, कौन से कौन से स्टॉक पे मोमेंटम हुआ, वो सारा चीज़ मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के द्वारा। वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखना, बहुत मेहनत करके वीडियो बनाया है। तो प्लीज़ आपके तरफ से एक एक सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए। प्लीज़ निवेदन रहेगा आप सभी के लिए, चैनल को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत करके आप सभी के लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो आपको सामने ये जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, इसको प्लीज़ आपकी उंगली से दबा के आपका जो एक बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ, शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और जो भी लेवल्स मैं दे रहा हूँ, हर एक लेवल्स आपको अचीव होते हैं मार्केट पे, तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं और लेवल्स पे चलते हैं, कौन से कौन से स्टॉक है और कौन से लेवल पे बाई कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, पूरी जानकारी है। और अगर मेरे वीडियो पे अगर कोई एडवाइज़र अगर देख रहे हो तो मैं आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस कहना चाहूँगा, क्योंकि मैं जो लेवल दे रहा हूँ आपको फ्यूचर में बहुत हेल्प करेंगे। क्योंकि अगर आप खुद एनालिसिस नहीं करते हो तो मेरे वीडियो का सपोर्ट रेसिस्टेंस, मैं इस वीडियो के अंदर आपको सपोर्ट रेसिस्टेंस कहाँ से बाय और कहाँ से सेल करने का मौका मिलेगा वो हर एक लेवल देता हूँ। आप मेरे वीडियो को वॉच करके आप अपने क्लाइंट को काम करा सकते हो। तो चलिए हम लोग चलते हैं लेवल्स के ऊपर और कौन से लेवल पे बाय सेल कर सकते हैं, कौन सा कौन सा स्टॉक है और वो चीज़ भी हम लोग देखेंगे। ओके, चलिए हम शुरू करते हैं। पहला स्टॉक आपका रहेगा BPCL भारत पेट्रोलियम। और ख़ास करके मैंने BPCL का जिस लेवल को आपको जिक्र कर रहा था बहुत दिनों से, शायद मार्केट ने उसी लेवल पर ही सपोर्ट ले लिया है। चलिए हम लोग कल क्या दिया था मैंने बहुत चीज़ें एक बार थोड़ा एनालिसिस कर लेते हैं। <clears throat> Sorry, कल मैंने आपको BPCL का 382 के नीचे आपका 82 के नीचे अगर जाता है तो करीबन 372 का सपोर्ट हो सकता है। और करीबन मार्केट ने उसी सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रहा है। 378 प्रीवियस डे का जो सपोर्ट था करीबन, सॉरी 377 का एक सपोर्ट शायद था इससे पहले का, तो उसी शायद उसी सपोर्ट को ही मार्केट अब रिस्पेक्ट कर रहा है। प्रीवियस एक दिन पहले का जो सपोर्ट है उसी आपका बुधवार दिन का जो सपोर्ट है उसी पे मार्केट ने सपोर्ट ले लिया। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि मार्केट यहाँ पे क्या कर सकता है आगे और BPCL पे क्या हो सकता है, वो चीज़ हम ज़रूर देखेंगे। करीबन आ, मैंने आपको बताया था शायद 88 का रेसिस्टेंस और 82 का सपोर्ट, तो उसी बीच ही मार्केट ने अच्छा ट्रेड हुआ है, इतना अच्छा मोमेंटम नहीं है, फिर भी हम आगे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो चीज़ हम लोग थोड़ा एनालिसिस कर लेते हैं। BPCL का सपोर्ट रहेगा 378 और कल मंडे के लिए, और 378 के नीचे अगर जाता है सेल कर सकते हो। 372 पहला टारगेट, जी हाँ 378 आपका एक अहम लेवल बन चुका है फ़िलहाल के लिए। अगर इसके नीचे जाता है तो आप सेल कर सकते हो, पहला टारगेट आपका 372 आ सकता है। और ध्यान रखिएगा 372 जैसे कटेगा, 372 जैसे ही ब्रेक करेगा आपका हो सकता है 361 पे जाके दोबारा स्टे ले सकता है। तो जब तक 372 नहीं कटेगा तब तक दोबारा सेल नहीं करना है। 378 के नीचे 372 टारगेट रहेगा। और कहीं ना कहीं अगर 378 के आसपास या अगर ओपन होता है या फिर उसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो बाई भी कर सकते हो। ऊपर का टारगेट जो रहेगा 384 और 392 के आसपास रहेगा। ये हो गया आपका सपोर्ट पे बाई करने का टारगेट। और कहीं ना कहीं आपको रेसिस्टेंस की बात मैं ज़रूर कहूँगा, रेसिस्टेंस जो रहेगा मेरा 380 सॉरी 384 का रेसिस्टेंस रहेगा। 384 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो बाय कर सकते हो। 392 पहला टारगेट रहेगा, 392 392 पहला टारगेट रहेगा। कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि 392 ज़रूर अचीव होना चाहिए 84 के ऊपर। 392 के ऊपर अगर चलता है तो करीबन 404 404 का टा, नेक्स्ट टारगेट रहेगा आपका 404 का। और 404 के ऊपर अगर चलता है, सॉरी 403 का टारगेट रहेगा। 403 के ऊपर चलेगा तो 415 तक का एक टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। तो जो भी सपोर्ट और रेसिस्टेंस मैंने आपको बता दिया हूँ उसको ध्यान से आपको कल मार्केट पे ट्रेड लेना है। और अगर आपको लग रहा है थ्री नाइन्टी थ्री एटी फोर के नीचे अगर आपको सेल करने का मौका भी मिल सकता है, अगर 84 के नीचे सस्टेन करता है तो सेवेंटी एट, थ्री सेवेंटी एट और 372 ये दो टारगेट आपके रहेंगे। तो चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं और नेक्स्ट स्टॉक पे क्या मोमेंटम हो सकता है और कौन से लेवल पे हम बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, वो सारा जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा। तो अभी तक अगर मेरे चैनल को लाइक नहीं किए हो, सब्सक्राइब नहीं किए हो तो तुरंत मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और सपोर्ट आपका ज़रूर चाहिए, बहुत सपोर्ट कीजिए प्लीज़। आप सभी के लिए बहुत मेहनत करता हूँ, आपके तरफ से एक सपोर्ट का बटन यानी कि लाइक एंड सब्सक्राइब, ये दो चीज़ आपके तरफ से दबाना ज़रूर चाहिए। और निवेदन करता हूं, अगर आप चाहते हो मेरे वीडियो पे अच्छा व्यूज़, अच्छे रेटिंग आए तो दूसरों के साथ आप मेरे चैनल का लिंक आप शेयर कर सकते हो और एक अच्छा प्रॉफिट मार्केट से कमाने का मौका दूसरों के साथ ज़रूर मिलना चाहिए। ठीक है, चलिए हम लोग चलते हैं दूसरे स्टॉक पे और उन स्टॉक पे क्या हो सकता है मूवमेंट, वो चीज़ भी हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Indusindbank. और Indusindbank पे ऐसा कोई वक्त नहीं था कोई मैं आपको पैसा कमाने का मौका नहीं दिया होगा और बहुत सारे लोगों ने Indusindbank पे अच्छा खासा पैसा ज़रूर कमाया होगा। तो हम लोग चलते हैं कि Indusindbank पे और हमें कहाँ पे पैसा कमाने का मौका मिलेगा वो चीज़ भी हम लोग ज़रूर देखेंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं लेवल्स पर और लेवल्स क्या कहते हैं और कौन से लेवल पे बाय कर सकते हैं, कौन से लेवल पे सेल कर सकते हैं, वो चीज़ ज़रूर देखेंगे। पर उससे पहले कल मैंने Indusindbank के कुछ लेवल्स दिए थे और वो लेवल एक्चुअली अचीव हुए हैं या नहीं हुए हैं वो अगर देखना चाहते हैं तो मैं आपको रिमाइंड कर देता हूँ। 804 का मैंने सपोर्ट बताया था और 825 का मैंने रेसिस्टेंस। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो करीबन करीबन मार्केट ने यहाँ पे एट सेवन एटी नाइन और एट थर्टी ये जो यहाँ पे टारगेट आपको देखने को मिला होगा, करीबन ये टारगेट आपको एक अच्छा खासा टारगेट आपको देखने को मिला होगा। अगर आप सही मायने पे अगर आप काम करते हो तो मुझे लगता है कि आपको एक अच्छा टारगेट और एक अच्छा प्रॉफिट जो है आपको यहाँ पे मिला ज़रूर होगा। मैंने शायद आपको कहा था कि एट आठ सौ पच्चीस के ऊपर आपको एक अच्छा टारगेट आपको मिल सकता है। एक मिनट में एक बार थोड़ा चेक कर लेता हूँ, मुझे कहीं ना कहीं इसका थोड़ा जो हाई है थोड़ा ज़्यादा दिखा रहा है, मेरे हिसाब से इतना नहीं था high. Eight seven eighty eight, seven eighty eight point eighty, यानी कि थोड़ा आपको इसमें जो है इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे मैं आपको चार्ट दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे थोड़ा आपको ऊपर नीचे दस पंद्रह पैसा या तीस चालीस पैसा ऊपर नीचे दिखाएगा। यहाँ पे एटी नाइन सिक्सटी दिखा रहा है तो इतना नहीं है, इतना बहुत और नीचे आया था। तो कहाँ तक आया था मैं आपको बता देता हूँ, करीबन थ्री एटी एट पॉइंट फिफ्टी और सिक्सटी के आसपास आया था। तो ये होता है मेरा सपोर्ट रेसिस्टेंस। आपको मैंने करीबन आपको कहा था थ्री सेवन सेवेंटी फाइव मैंने कहा था, सेवेंटी फाइव तो नहीं आया, फिर भी जो लेवल आपको आया था एक अच्छा लेवल आया, एक अच्छा ट्रेड आपको मिल सकता था उस पर और एक अच्छा पैसा आपने ज़रूर कमाया होगा। तो चलिए कल के लिए मैं लेवल देता हूँ आप, सॉरी मंडे के लिए मैं कुछ लेवल लाया हूँ और उन लेवल पे क्या हो सकता है, कहाँ पे बाई करेंगे, कहाँ पे सेल करेंगे, वो चीज़ आपको ज़रूर बताऊँगा।
वो चीज़ देखने से पहले प्लीज़ चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ दूसरों के साथ वीडियो का लिंक आप शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए, कल का रहेगा 809 का सपोर्ट रहेगा। अगर 809 के नीचे सस्टेन करता है तो आपको समझ लेना समझ लेना चाहिए दोबारा सेल पे मार्केट जा सकता है, <clears throat> क्योंकि मार्केट जो है ए, ए, मतलब एक एक इंडिसिजन कैंडल यानी कि थोड़ा कंफ्यूजिंग कैंडल है। हो सकता है जो लेवल मैंने दे रहा हूँ उन लेवल के नीचे अगर मार्केट जाता है तो मार्केट नीचे आ सकता है, अगर उसके जो लेवल दे रहा हूँ उसके ऊपर जाएगा तो एक अच्छा मोमेंटम ऊपर के लिए भी हो सकता है। तो Indusindbank का सपोर्ट रहेगा 809, 809 के नीचे प्योर सेल करना है। पहला टारगेट करीबन 788, 788 और 775, ये दो टारगेट आपके रहेंगे। और एट सेवन एट ज़ीरो नाइन के नीचे आप प्योर सेल कर सकते हो। और अगर बाय करने का मौका मिलता है तो 809 के ऊपर आप बाय कर सकते हो, वो सपोर्ट है तो उसके ऊपर अगर सपोर्ट लेता है मार्केट तो करीबन ऊपर का टारगेट मैं कुछ बता देता हूँ, 830 और 846, 870, ये तीनों टारगेट को मार्केट कभी भी हिट कर सकता है। कि अभी भी मार्केट पे प्रॉफिट बुकिंग नहीं देखने को मिला है, मुझे लगता है कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए थोड़ा ऊपर मार्केट जा सकता है। और रेसिस्टेंस की बात अगर कहूँ तो 830 आपका रेसिस्टेंस रहेगा। अगर 830 के ऊपर चलता है तो बाय कर सकते हो। पहला टारगेट करीबन 846, दूसरा टारगेट 870, 870 दूसरा हो सकता है। और 830 के नीचे अगर मार्केट मिलता है कहीं ना कहीं आपको सेल करने का मौका दोबारा मिलेगा। 830 के नीचे दोबारा सेल कर सकते हो। और आपका पहला टारगेट जो रहेगा 809 और 888, 788, ये दो टारगेट आपको रहेंगे। सपोर्ट रेसिस्टेंस जो भी था मैंने आपको दे दिया हूँ, ध्यान से आपको मार्केट मार्केट पे ट्रेड जो लेना है सपोर्ट रेसिस्टेंस के <clears throat> बेस पे आपको मार्केट पे ट्रेड ज़रूर लेना चाहिए। और मैं आपको एक ही चीज़ में आपको निवेदन ज़रूर करूँगा, प्लीज़ जो भी सपोर्ट रेसिस्टेंस मैं आपको दे रहा हूँ उन सपोर्ट रेसिस्टेंस को सही तरीके से फॉलो ज़रूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं और नेक्स्ट स्टॉक पे क्या मोमेंटम हो सकता है बहुत सारा चीज़ मैं आपको इस वीडियो के अंदर एनालिसिस करके ज़रूर बताऊँगा। और नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं और नेक्स्ट स्टॉक पे क्या मोमेंटम हो सकता है और नेक्स्ट स्टॉक क्या है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे हम लोग थोड़ा चेक कर लेते हैं और कल state bank of sorry Monday के दिन स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे क्या ट्रेड हमें मिल सकता है और कहाँ पे बाय करेंगे, कहाँ पे सेल करेंगे, बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर देखने को मिलेगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मैंने कंटिन्यूसली एक चीज़ कहा था कि मार्केट थोड़ा नीचे आ सकता है और कहाँ तक आ सकता है, मैं कुछ लेवल्स आपको दिए थे और देख चलिए देखते हैं कल मैंने जो लेवल दिए थे वो लेवल क्या था। 238 के नीचे मैंने आपको कहा था करीबन 231 तक आ सकता है और 238 के नीचे जिन्होंने भी सेल किया होगा करीबन 234 तक थर्टी थ्री पॉइंट एटी के आसपास मार्केट आया और कहीं ना कहीं यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने कमाया होगा, कुछ तो पैसा कमाया होगा। और अगर और मैंने कहा था 238 के ऊपर चलता है तो 245 का रेसिस्टेंस आ सकता है, तो रेसिस्टेंस भी 248, 245 हिट हुआ है और 238 के नीचे करीबन 234 तक मार्केट किया है। अगर आपको सही पैसा कमाना है, अगर आपको सही तरीके से काम करना है तो आपको इतने से समझ आया होगा कि मैं जो लेवल आपको दिया था वो लेवल आपको सही तरीके से काम कर रहे हैं। तो आपको पैसा कमाने का मौका आपको यहाँ पे दोनों साइड मिलता है, बाइंग साइड पे और सेलिंग साइड पे। कहीं भी आपको ये दो मौका कभी नहीं देंगे कोई भी। मार्केट पे दो साइड, बोथ साइड का प्रॉफिट मिलता है, पर दो बोथ साइड का पैसा कमाने का कोई भी आपको व्यू नहीं देंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं आपको मंडे के लिए क्या लेवल्स हो सकता है और हम देखते हैं कहाँ तक की मार्केट नीचे और ऊपर जा सकता है, वो चीज़ देखेंगे। 239 का सपोर्ट मैं देना चाहता हूँ आपको, <clears throat> sorry State Bank of India का 239 का सपोर्ट आपका मंडे के लिए, और 239 के नीचे अगर जाता है तो सेम सपोर्ट रहेगा 231। जी हाँ, अगर मार्केट कैंडल जो बना है, जैसे कि एक अच्छा सेलिंग साइड पे एक अच्छा प्रॉफिट बुकिंग का कैंडल बनाया है मार्केट ने, हो सकता है अगर यहाँ पे एक अच्छा बाइंग पोजीशन क्रिएट होता है तो कहीं ना कहीं दोबारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को थोड़ा ऊपर जाते हुए हमें देखने को मिल सकता है। मैंने करीबन वन टू सिक्सटी के लेवल के आसपास मैंने एक बार बताया था, तो मैं भी उधर जा सकता है। तो सिंपल सा चीज़ है, आपको सपोर्ट आपका रहेगा 239, उसके नीचे सेल करना है 231, 230, 239 के ऊपर आपको बाय करना है 245, 253 और 258। तो ये तीनों टारगेट रहेंगे। अगर रेसिस्टेंस की बात कहूँ तो 245 के ऊपर बाय कर सकते हो, 245 के ऊपर 253 और 258 दो टारगेट रहेंगे। अगर सेल करने का मौका मिलता है 245 या 253 के नीचे भी सेल कर सकते हो। नीचे की जो सपोर्ट है वो आपको प्रॉफिट दे सकते हैं। तो ध्यान से मैं आपको जो सपोर्ट रेसिस्टेंस दे रहा हूँ उसी हिसाब से आपको मार्केट पे ज़रूर ट्रेड लेना चाहिए और एक अच्छा प्रॉफिट आपको मार्केट पे ज़रूर कमाना चाहिए। तो मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा कि प्लीज़ जो भी मैं आपको जो भी मैं आपको <clears throat> लेवल्स दे रहा हूँ उन लेवल्स को आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा, और साथ ही साथ जो भी स्टॉक देता हूँ उनको ज़रूर फॉलो कीजिएगा, अच्छा प्रॉफिट आपको ज़रूर मिलेगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। आई होप आपको ये लेवल अच्छा लगा होगा। अगर लेवल अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करना मत भूलना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, दूसरों के साथ लिंक ज़रूर शेयर करना। कल जैसा सपोर्ट किया, डेली अगर ऐसा सपोर्ट मिलेगा तो आई होप कि ये चैनल अच्छा ग्रोथ करेगा और साथ ही साथ आपको भी एक अच्छा बेनिफिट आपको इन फ्यूचर मिलेगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा Justdial, और बहुत सारे लोग Justdial पे इंटरेस्ट रखते हैं ट्रेड करने के लिए। मैंने कहा था कि Justdial एक अच्छे रेंज पे ट्रेड हो रहा है, मतलब एक ही एक ही जगह पे ट्रेड हो रहा है, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं Justdial को एक मोमेंटम बाकी है, डाउन साइड हो या अप साइड हो, जिस साइड आपको एक अच्छा मोमेंटम मिले आप अपना ट्रेड लेके उस साइड जा सकते हो। तो चलिए हम कल के लिए भी Justdial का एक बार थोड़ा नज़र देखें, लगाएं और कहाँ पे आपको बाई करने का मौका और सेल करने का मौका मिलेगा वो चीज़ हम लोग थोड़ा देखेंगे। छः सौ पंद्रह, छः सौ पंद्रह का सपोर्ट मैं देना चाहता हूँ Justdial का। अगर Justdial 615 के नीचे सस्टेन करता है सेल कर सकते हो। 605 और 590 आपका दूसरा टारगेट रहेगा। जी हाँ, 615 के नीचे अगर जाता है तो सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका 605 और छः सौ, पाँच सौ नब्बे, ये दो टारगेट रहेंगे। तो बहुत बड़ा मोमेंटम हो सकता है, तो मैं इसीलिए आपको बोल रहा हूँ। और अगर इसके नीचे भी जाता है तो मैंने इससे पहले भी Justdial का लेवल दिया था करीबन 575 और 690 के नीचे 575 भी टारगेट हो सकता है। अगर ये इसी लेवल को ऊपर होल्ड करके ऊपर जाता है तो ऊपर के लेवल हम लोग देखते हैं, और 615 के ऊपर आपको बाई करने का मौका भी मिलेगा। 630 और 646 तक आपका टारगेट रहेंगे। तो चलिए हम लोग रेसिस्टेंस पे चलते हैं। रेसिस्टेंस क्या रहेगा? रेसिस्टेंस लेवल आपका रहेगा 630, 630 का रेसिस्टेंस रहेगा। 630 के ऊपर आपको बाई करने का मौका मिलेगा। 646 और 656 ये दो टारगेट आपके रहेंगे। और अगर 630 के नीचे सस्टेन करते हुए देखने को मिलता है सेल कर सकती हो सिक्स फिफ्टीन, छः सौ पंद्रह और 605, ये दो टारगेट आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे और एक अच्छा प्रॉफिट आपको मिल सकता है। तो ध्यान रखिएगा, जो स्टॉक मैंने आपको दिया हूँ उस स्टॉक पे अगर आप ट्रेड लेते हो तो आपको कल एक अच्छा, मंडे के दिन एक अच्छा पैसा कमाने का मौका आपको ज़रूर मिलेगा। आई होप लेवल्स आपको अच्छे लग रहे होंगे। अगर लेवल अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दूसरों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक पे, और नेक्स्ट स्टॉक पे क्या मोमेंटम है हो सकता है, और सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता देता हूँ। ओके, चलिए हम लोग चलते हैं अभी एक बहुत अच्छा एक स्टॉक पे चलता हूँ, ले लेके चलता हूँ। और शायद आ, कल यहाँ पे एक अच्छा ट्रेड मिस हो चुका है और आज हम लोगों ने एक अच्छा पैसा कमाया HEG पे और HEG limited पे हम लोगों ने एक अच्छा पैसा कमाया। तो ये क्या है आप लोग को समझ, मतलब कैसा मोमेंटम था और कैसे मूवमेंट हुआ वो चीज़ आपको इसमें समझ आया होगा। और ख़ास करके एक चीज़ आपको ज़रूर बताना चाहूँगा, तो चलिए हम लोग देखते हैं और कौन सा लेवल यहाँ पे आ, हमको मिल सकता है और कौन से लेवल पे बाय करेंगे, कौन से लेवल पे सेल करेंगे, वो सारी जानकारी आपको मिल जाता है। ठीक है, चलिए हम लोग पहले देखते हैं सपोर्ट क्या रहेगा। सपोर्ट रहेगा 796 का। जी हाँ, 796 का सपोर्ट रहेगा। अगर 796 के नीचे सस्टेन करता है तो आपको यहाँ पे बाय करने सॉरी सेल करने का मौका ज़रूर मिलेगा 796 के नीचे। टारगेट आपका पहला टारगेट रहेगा 760। जी हाँ, 760। और अगर 796 के ऊपर सस्टेन करता है तो आपको ऊपर जा सकता है, बाय कर सकते हो 827 और 860 और 918 आपका टारगेट रहेंगे। तो मैंने जो भी सपोर्ट और रेसिस्टेंस आपको दिया हूँ, खास करके इन सपोर्ट रेसिस्टेंस को फॉलो ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ में जो लेवल आपको देने जा रहा हूँ उन लेवल को सही तरीके से नोट करके मार्केट पे ज़रूर ट्रेड लीजिए। <clears throat> और रेसिस्टेंस रहेगा 827, 827 के ऊपर अगर सस्टेन करता है बाय कर सकते हो। 860 का टारगेट रहेगा और 918 का दूसरा टारगेट रहेगा। और 827 के नीचे अगर सस्टेन करता है सेल कर सकते हो। 796 और 760 दो टारगेट रहेंगे। सपोर्ट और रेसिस्टेंस दोनों आपको मैंने क्लियरली बता दिया। और अगर आपको इन किसी स्टॉक पे भी अगर ट्रेड लेना है तो हर एक स्टॉक के लेवल्स मैंने क्लियरली बता दिया हूँ, आप इन स्टॉक को फॉलो कर सकते हो, एक अच्छा ट्रेड आप ले सकते हो और एक अच्छा प्रॉफिट आपको मार्केट से मिल सकता है। ये चीज़ आपको ज़रूर <clears throat> बताऊँ। तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दूसरों के साथ चैनल का लिंक ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपके पास थोड़ा वक्त है तो प्लीज़ दूसरों के साथ मेरे चैनल का लिंक जो है आप शेयर कर सकते हो। I hope video अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और बहुत सारे लोगों को मैं सजेस्ट करता हूँ कि आपको जो लेवल चाहिए, जो भी स्टॉक के लेवल चाहिए मुझे कमेंट करके बताइए, तो आपको निवेदन ज़रूर करूँगा। जो भी कमेंट सेक्शन पे जाके आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि इस स्टॉक के ऊपर आप वीडियो ज़रूर बनाएं, तो आप सभी के लिए ज़रूर बनाऊँगा। तो प्लीज़ जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस दिया उनको सही तरीके से फॉलो कीजिए, एक अच्छा प्रॉफिट आप मार्केट पे ज़रूर कमाएँ। और आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।